सब्सक्राइब कीजिए हमारे एंग्रूप यूट्यूब चैनल को और दबाईए इस बेल आइकन को ताकि मेरी सभी लेटिस्ट वीडियो की नॉट्सिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके आज हम बात करने वाले हैं पेट से जुड़ी एक आम समस्या बार बार खटी डकार आने के बारे में और इसे दूर करने के कुछ असरदार घरेलो उपायों के बारे में खटी डखार आने के कई कारण हो सकते हैं, जैसे समय पर ना सोना, समय पर ना खाना, समय पर ना उठना, ज़्यादा मसालेदार बोजन का सेवन करना, कई बार ज़्यादा खा लेना, ये सबी वज़े खटी डखारों का कारण बनती हैं, कई बार हम अधिक मातरा में बोजन का स लास्ते होता हुए उपर की तरफ आने लगता है जिससे क्या होता है हमारे सीने में जलन होना खटी डकार आने लगती है इसी वज़े से कई बार हमें पेट में भी दर्द होने लगता है तो चलिए जान लेते हैं कुछ असरदार घरेलों उपायों के बारे में जिससे हमें कर सकते हैं इसके लिए सबसे पहले हमें चाइए काला नमक आप उस चाले नमक को पीस लीजिए एक हमें चाहीं काला नमक लेettsाह उसके बाद हमें लेना है भुना हुवग जीरा उस जीरे को हम तविपर भून कर इसका एक पाउडर बना लें इसके बाद दोस्तों हमें मार्केट से ही मिल जाता हैं दोस्तों अब इन सभी चीजों को अच्छे से मिक्स करके एक एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं अब इस चूरन को आप हर रोज एक चमच रात को सोते समय एक ग्लास गुनगुने पानी के साथ या दूद के साथ ले सकते हैं यह प आजवायन को पीस कर रख सकते हैं और सुबह उठकर खाली पेट या रात को सोते समय एक चमच अजवायन के पाउडर को शहत के साथ चाटने से पेट से जुड़ी समस्याओं से बहुत ज़्यादा राहत मिलती हैं आवले का पाउडर भी पेट की समस्याओं के लिए बहुत ज़्यादा उपी होगी हैं या आपको किसी भी ऑनलाइन शोप से या लोकल मार्केट में इजली अवलेबल हो जाता हैं आप एक चमच आवले के पाउडर को सुबह खाली पेट या रात को सोते समय साधे पानी के साथ ले सकते हैं इससे आपको खटी डग बदहजमी सीने मे जलन जैसे समस्याओं से बहुत ही जल्द छुटकारा मिलेगा ऐसे ही स्वास्ते से जुड़े अन्य महत्वण उपाएं के लिए आप मेरे चैनल एंग्रूप का जी सबस्क्राइब कीजिए बेल आइकर को दबाईए इसी के साथ मेरे चैनल को लाइक और शेयर जरूर कीजि और अपने सुझाओं को कमेंट के जरी हमें जरूर बताएं